नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी एड़ा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिया हमें आल्सो वैरिफाइड एडुकेटर अनकैडमी, तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमंत मिसर सर्च के लिए आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे मैं SSC और Railway Exam के लिए पूरा एक-एक जो प्रिवेस यर क्वेस्टन आए, एक-एक क्वेस्टन लेके पूरा डीटेल एनालिसिस किया हूँ, आपको एक-एक आप्शन का मीनिंग वहाँ पे समझाया गया है तो वहाँ पे जाएए, आप Learning Aip डाउनलोड कीजे और वहाँ पे आप मुझे फॉलो कीजे अपनी बचीवी यात्रा क्रम से 7 से एक बटे 9 गंटे और 6 से एक बटे 4 गंटे में पूरी करते हैं धीमे चलने वाली की चाल ग्याद करो, अगर 3 चलने वाली की चाल धीमे चलने वाले से 40 किलो मीटर प्रति गंटा जादा हो तो देखी ये question आप कैसे कर सकते हैं, देखी आपका ये A है अब माल लिजे किसी point पे यहाँ पे वो मिले और ये B यहाँ से चलता है तो कुछ ऐसे होगा, ठीक है, B यहाँ से चलता है, यहाँ पे मिलने के बाद ये आपका क्या हो जाएगा, B का हो जाएगा, T2 और A यहाँ पे मिलने के बाद इधर आएगा, क्या हो जाएगा, T1 हो जाएगा तो अगर A और B एक दूसरी की तरब चलना सुरू करते हैं तो मिलने के बाद A अपनी बची होई यात्रा T1 समय में पूरी करेगा और B अपनी बची होई यात्रा T2 समय में पूरी करता है तो उनकी चालों का अनुपाद क्या होगा A बचे B बराबर अंडर रूट T2 अपन T1 होगा ठीक है जो इनका टाइम होगा तो यहां से हम उनकी चाल का अनुपाद निकाल लेंगे देखे T2 कितना है 6 सही एक बचे 4 तो 6,24 एक 25 बचे 4 हो जाएगा आपका तो लिख लेते हैं 25 बचे 4 और बचे में यह देखे T1 कितना है 7,63 एक 64 बचे 9 तो इसको 64 बचे 9 लिख देते हैं अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यह 25 बचे 4 हो जाएगा और यह हो जाएगा 9 बचे 64 तो अगर आप हम इनको काटते हैं तो देखे आदाम से कट जाएगा 25 किसका स्क्वाइब मूल वर्ग मूल है 5 का 9 तीन का है तो 5 तीन 15 हो जाएगा 4 जो है आपका 2 का है 64 जो है 8 का तो 8 दुना 16 हो जाएगा तो A अपान B हमारा कितना आजाएगा 15 बचे 16 अब मैं अब सब चीज मिटा देता हूँ इनके चाल का अनुपात हमें मिल गया है इनके चाल का अनुपात कितना हमें मिला है 15 रेशियो 16 मिला है आप बस यह चीज याद रखेगा मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ 15 रेशियो 16 क्या बुला है कि चनलने वाले से 40 km प्रती घंटा जादा हो मिन्स इनके बीच का difference कितना है एक का यहां पता चला लेकिन question में क्या बुला है यह 40 है तो क्या करेंगे 40 का गुड़ा करेंगे तो जो भी पता करना है उसमें हम 40 का गुड़ा कर देंगे अगर A का पूचा है तो A 15 गुड़े 40 कर देंगे हमारा कितना आजाएगा 600 km प्रती घंटा 15 चोग के साथ होता है अगर B पूचता तो 16 गुड़े 40 कर देंगे यह कितना आजाएगा 640 km प्रती घंटा हमारा answer आजाएगा तो यह question आप इस तरह बिल्कुल अराम से लगा सकते हैं अगर आपको यह question पसंद आया हो तो please like जरूर कीजेगा मिलते हैं एक नया lesson में कल Thank you everyone